Write in ascending order. इस क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो नंबर्स दिए हुए हैं यहाँ पर स्क्वायर रूट भी है, तो ऐसे नंबर्स को आप केवल देख करके कभी पता नहीं कर पाएंगे कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है यहाँ पर अरेंज करने का। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट ये है कि इन सभी नंबर्स को आप under root of something convert करेंगे। सबसे पहले सबको यदि आप अंडर रूट के अंदर में कुछ कन्वर्ट कर लेते हैं तो क्या होगा कि केवल अंदर वाले नंबर को देख करके आप पता कर सकते हैं कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। ठीक है, सिंपल यही कॉन्सेप्ट है। लेकिन अंदर करेंगे कैसे? कुछ नंबर्स तो यहाँ बाहर हैं, देखिए यहाँ पे under root five, under root के अंदर केवल फाइव ही है, फोर तो बाहर है इसके, फोर को अंदर डालें कैसे? तो हमें ये जानना पड़ेगा कि अंदर से बाहर कैसे आता है। जैसे कि अंदर यदि फोर इंटू फोर रहेगा तो केवल इसमें से फोर निकलेगा बाहर, तो यहाँ पर यदि फोर को अंदर डालना है तो हमें डबल करना होगा। तो यही हम काम करेंगे और आसानी से कन्वर्ट कर लेंगे। सभी चलिए करते हैं सबको और ध्यान से देखिएगा। यदि हम फोर रूट फाइव करते हैं तो मिलेगा हमें under root five into four into four, four को डबल करके हम अंदर रख देंगे। ये हो गया पहला। यहाँ होगा थ्री इंटू, ये फाइव अंदर जाएगा तो दो बार डबल हो जाएगा, मतलब फाइव इंटू फाइव। ये टेन, टेन जो है ये बाहर ही है, अंडर रूट में जीरो है, तो अंडर रूट के अंदर यदि हम इसको इंसर्ट करते हैं तो टेन को डबल लिखना पड़ेगा, टेन इंटू टेन। और यहाँ भी थ्री रूट सेवन करना है तो seven into three into three. और यहाँ पर देखिए ध्यान से टू है, सिक्स यदि अंदर जाता है तो ये हो जाएगा सिक्स इंटू सिक्स। तो ऐसे हमने अंडर रूट के फॉर्म में लिखा है, इसको थोड़ा और अच्छे से कर लेते हैं। तो यहाँ हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी, यहाँ हो जाएगा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव, टेन टेन जा हंड्रेड, सिक्सटी थ्री, सेवेंटी टू। अब ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पर आप डायरेक्टली देखेंगे इन नंबर्स को 80, 75, 100, 63 और 72 को, और इनको देख करके बस अरेंज कर लीजिए Ascending ऑर्डर में। इन सभी में छोटा कौन है, तो ये वाला नंबर होगा, क्योंकि ये अंडर रूट सिक्सटी थ्री है, तो इसको लिख लेंगे अंडर रूट सिक्सटी थ्री सबसे छोटा। उसके बाद इससे बड़ा लिखेंगे, तो इससे बड़ा कौन है, 72, अंडर रूट ऑफ 72। इससे बड़ा कौन है, 75, एंड लाइक दिस।
अंडर रूट हंड्रेड। ऐसे हमने अरेंज कर लिया। अब इन्हीं को कन्वर्ट कर देंगे, जो जिसका है उस तरीके से हम इसको अरेंज कर लेंगे। तो अंडर रूट सिक्सटी थ्री किसका है, थ्री रूट सेवन। जो हमने यहाँ पर अरेंज किया है, अब यही हमारा राइट ऑर्डर है, Ascending ऑर्डर, जो इन नंबर्स को अरेंज करने पर होगा। तो आपने मेथड समझ लिया, ठीक ऐसे ही करना है। कोई भी नंबर आपको हो, आप पहले पहले अंडर रूट के अंदर रखिएगा, सबको अंडर रूट के अंदर में लाइएगा पहले, और जब कर लेंगे ऐसा तो ये जो नंबर मिलेंगे बस इन्हीं नंबर्स को Ascending ऑर्डर में अरेंज कर दीजिएगा, और जो जो नंबर मिलेंगे उनको यहाँ से करस्पॉन्डिंगली लिख देंगे, वही हमारा आंसर हो जाएगा। So this is the right way to do this. Thank you so much for watching. यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और कमेंट बॉक्स में कुछ ना कुछ जरूर लिखिए। Thank you so much, bye.